खबरों में आगे रुक करते हुए अगली बड़ी खबर फरीदाबाद से आपको बताए जापर बीजेपी उमीदबार कृष्टपाल गूजा ने बयान दिया है दरसल आएंडिया ये करदबंदन की लोगतंत्र बचाओ रैली पर गूजा ने बयान दिया है लोगतंत्र कभी खिसकी हुई है ये भी वो आगे अपने बयान में कहते हैं और सातिसा विपक्ष के अस्तित्व को उन्होंने खत्रे में बताया है तो परिदाबार से बड़ी जानकारी आप तक साजा करें बीजेपी उमीदवार कृष्टपाल गूजर ने बयान दिया है कृष्टपाल नादान खाली है तो ये बड़ी जानकारी आप तक साजा करें बीजेपी उमीदवार कृष्टपाल गूजर ने बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि दरसल पीम मोदी के आगे जो चुनावी नादान है वो बिल्कुल खाली है इंडिया गडबंदन की लोगतंत्र बचा औ अपने बयान में कई बातों कर जिक्र किया वोने विपक्ष को लेकर है का कि विपक्ष का अस्तित्व तो खत्रे में है पियम मोदी के सामने चुनावी मैदान बिल्कुल खाली है यानि पियम मोदी के आगे तो कोई चुनावती नहीं है लोगतंतर नहीं विपक्स का अस्तित खत्रे में हैं वो अपनी इज़त बचाने के लिए ये रैली कर रहे हैं लोगतंतर तो देश में ना सद्रियों से ना कोई खतम कर पाया ना कोई खतम कर पाएगा लोगतंतर को समात करने की भी कोशी से एक बार 1975 में कॉंग्रेश ने ही की थी जब कातात काल लगाया था लेकिन तब भी ये देश के लोगतंतर को समात नहीं कर पाये थे लोगतंतर को हमेशा इस देश में रहा है और रहेगा लेकिन अब विपक्ष का अस्तित खत्रे में हैं वो बिलकुल जमीन पर लेते हुए हैं इसलिए अपना अस्तित बताने की तरह इस तरह ओचे हत्कंडे अपना रहे हैं लेकिन इस बार देश की जनता ने तै कर लिया है कि इनका अस्तित इस बार खतम करना है क्योंकि इन लो झाल